नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Khetibagwani डॉट कॉम में। देश में कहा कहा शुरू हो चुकी है सोयाबीन की बोवनी, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मालवांचल की। यहाँ सोयाबीन की बोवनी का इंदौर देवास तरफ से श्री गणेश हो गया है। उज्जैन क्षेत्र में किसान चार इंच बारिश का इंतजार कर रहे हैं। शनिवार को गरज चमक के साथ बारिश का दौर शुरू हो गया। संभवतः दो इन चार दिन में इन क्षेत्रों में बोवनी शुरू हो जाएगी। चेतर देवी के कृषक के अनुसार बोवनी के लिए खेत तैयार कर लिए गए हैं। खेतों में खरपतवार नाशक दवाओं का छिड़काव शुरू कर दिया है। ट्रैक्टर से खेत जोत दिए गए हैं। किसान की मनपसंद उपज सोयाबीन का शत प्रतिशत रकबा रहने की खबर है। नौ हजार पाँच सौ साठ बीज पचास फीसदी और शेष पचास फीसदी नया दो हजार उनतीस नौ हजार तीन सौ पाँच और अन्य वैरायटी वाला बोया जाएगा। पानी गिरने के बाद सोयाबीन में दो सौ रुपये से अधिक की गिरावट मानी जा रही है। बीज बिक्री का काम उज्जैन में किसानों ने अधिक किया। दस ऋण पंद्रह दिन तक किसानी सोयाबीन छह हजार रुपए से अधिक भाव पर बिक गया। किसानों के पास स्वयं का बीज होने से खरीदी कम की गई। उज्जैन के बीज व्यापारियों का व्यापार खूब चला। रोज ट्रकों में ग्रेडिंग वाला सोयाबीन बीज भोपाल, ग्वालियर तरफ बेचा गया। अब इन विक्रेताओं को बारिश का इंतजार था। यह भी शनिवार की बारिश होने से समाप्त हो गया। उज्जैन में दो तीन बीज व्यापारी अच्छा लाभ भी कमा गए। अन्य मंडियों में व्यापार भी शुरू कर दिया गया है। डॉलर चने के लिए धामनोद मंडी में भी व्यापारी स्थापित होने वाले हैं। इसके अलावा गेहूं सीजन में महिदपुर, जावरा जैसी मंडियों के व्यापारी उज्जैन से गेहूं खरीद गए। वहीं उज्जैन के व्यापारी इन मंडियों में जाकर गेहूं खरीद लाए। मंडी में सोमवार को मौसम साफ रहा तो सोयाबीन की बेकाबू आवक रहेगी। पानी दो दिन तक गिरता रहा तो यह आवक घट भी सकती है, क्योंकि किसान सोयाबीन बेचने के पहले बोने भी लगेंगे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, कल हम फिर ऐसे ही वीडियो लेकर आएंगे। आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर अपना सवाल पूछें और पढ़ते रहिए Khetibagwani डॉट कॉम।